लो बै आ चुके हैं OnePlus के Gaming Trigger अगर आपके पास OnePlus Smartphone है तो अब आप खरीच सकते हैं OnePlus के Gaming Trigger और अपने OnePlus में लगा कर Gaming धमा के दार कर सकते हैं अपने Gaming Experience को एक लेवल और उपर लेकर जा सकते हैं तो अगर आप एक Gaming Trigger खरीदने का सोच रहें खास तो और पर OnePlus के तो आप इस वीडियो को आइंटेक देखेगा क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नए आए हुए OnePlus के Gaming Trigger के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि आपको इस Trigger को खरीदना चाहिए नहीं चाहिए किसे जरूर है Gaming Trigger की और किसे जरूर नहीं है Gaming Trigger की सारी बाते मैं आपको बताऊंगा वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं बनाएंगे सौट कट में खतम कर देंगे तो बिना टाइम गए वीडियो को स्टार्ट करते हैं मेरा उर्फान और आप देख रहा है टेक सबसे पहले मैं आपको बता दूँ जो मैं आपको वीडियो के एंड में बताने वाला था यहाँ पर जो OnePlus की Gaming Trigger की जो प्राइज है वो है 1099 रूपे यानि कि लगबग पकड़ लो 1100 रूपे तो भाई यह है 1100 रूपे के OnePlus के Gaming Trigger काफी अच्छी और यूनिक डिजाइन आपको देखने को मिलेगी और आप सही मैं यार गेम काफी अच्छे से कर सकते हैं इस Gaming Trigger में Silicon Pets का यूज किया गया है यह Capacity Conduction का काम करता है यानि कि यह Smartphone की डिस्प्ले के साथ सीधा इंट्रेक्ट रहता है जिससे आप Real Time में Action देख सकते हैं तो अगर आपके Smartphone की Thickness 11.5 mm है तो यह जो Gaming Trigger है ना बढ़ी आसानी से बैट जाएगा आप बढ़ी आसानी से खेल सकते हैं यहां तक कि यह भी कहा जा रहा है कि यह लगबग सभी Smartphone में काम करेगा अलबत iPhone में भी यह काफी अच्छे से काम कर लेगा और एक बात तो यहां पर बिलकुल सीरी सी दिये कि इस Gaming Trigger को खास तोर पर Battle Royale Game के लिए बनाया गया है अगर हम यहां पर बात करें सीधे सीधे तोर पर PUBG के बारे में Call of Duty के बारे में, Free Fire के बारे में तो इनी गेमों के लिए इसे डिजाइन किया गया है या फिर इनी के लिए ही बनाया गया है क्योंकि आज कल आपको बता होगा कि Battle Royale Game सबसे ज़्यादा स्मार्टफोन में खेली जा रही है अब मैं आपको यह भी बता देता हूँ कि अभी जाकर आपको इस गेमिंग ट्रिगर को खरिजना चाहिए या नहीं तो देखिए अगर आप PUBG गेम खेलते हैं Call of Duty खेलते हैं या फिर Free Fire खेलते हैं अगर आप अल्रीडी अभी बीना गेमिंग ट्रिगर के ही आप Four Finger से गेम को खेल रहे हैं तो भाई आपको गेमिंग ट्रिगर नहीं खरिजना चाहिए क्योंकि अगर गेमिंग ट्रिगर भी आप खरिजनेंगे तो सिंपल है आपको वहाँ पर भी उपर वाली दो फिंगर का यूज़ करना ही पड़ेगा बट अगर आप Four Finger से गेम को खेल रहे हैं रहेगा तो उन लोगों के लिए ट्रिगर है तो भाई अगर ऐसा कुछ है यानि कि खेलने में कोई दिक्कत आ रही है आपको और आप चाहते कि उपर से बटन मिल जाए तो काफी अच्छा रहे तो उस कंडिशन में उस वक्त के अंदर आपको ऐसा गेमिंग ट्रिगर खरिदना चाहिए अब हम ये भी बात कर लेते हैं वण प्लस के ट्रिगर खरिदना चाहिए फिर कोई और गेमिंग ट्रिगर खरिदना चाहिए तो देखिए वण प्लस के गेमिंग ट्रिगर वैसे तो ग्यारा सो रूपे के हैं और ग्यारा सो पर मेरी साफ से काफी महांग हैं, मार्केट में तो दो सो दो सो रुपे वाले भी गेमिंग ट्रिगर मिल जाते हैं, ऐसे ही काम करते हैं, थोड़ा सा आपको हुआ पर एक तर से कहें, तो टच रिस्पॉंस देखने को ना मिले, यहाँ trigger के साथ four finger के practice ऐसे ही कर रहे हो तो भाई बीना trigger हटा के सीधे ही four finger के practice कर लो ये मैं उन लोगों को कह रहा हूँ जो फिलाल अभी game को two finger में खेल रहे हैं तो I hope आप समझ गए होगे कि आपको gaming trigger खरिदना चाहिए या नहीं चाहिए बट फिर भी भाई oneplus का है तो भाई मैं तो इस oneplus के gaming trigger को खरिदने वाला हूँ बट तब खरिदूँगा जब इस वीडियो पर आएंगे 3000 लाइक और जैसे 3000 लाइक आ गए तो मैं खरिद कर करने वाला हूँ इसका giveaway तो giveaway करने के लिए सिंपल है बस मैं इस वीडियो के अंदर से किसी भी एक कमेंट को पिक करूँगा और एनाउंस कर दूँगा Instagram पर और Instagram पर पता चल जाएगा कि वह वीनर कौन है और उसे हम इस oneplus के gaming trigger को प्लब दे देंगे सिंपल सी बात है तो जब 3000 लाइक आएंगे तब खरी देंगे अगर नहीं आएंगे तो फिर नहीं खरी देंगे वह फिर आप पर डिपेंड करता है आपको वीडियो को लाइक करना है तो बटक से कर दो और करना ही पड़ेगा भाई आपको अच्छी जानकारी मिलिए और अ सब्सक्राइब को लीजिए तब तक लिपने भी आनक ना दुस्तों टेक केर वाई